जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारी बॉडी फाइव एलिमेंट से मिलकर बनी होती है, अग्नि, जल, वायु, आकाश और पृथ्वी। और अगर इन तत्वों में किसी भी तरह का इम्बैलेंस होता है तो वो रूट कॉज होता है हर तरह की मेंटल और फिजिकल इलनेस का। यानी ये जो पांचों के पांचों एलिमेंट्स हैं ये हमारी बॉडी में बैलेंस रहने चाहिए। इन पांचों एलिमेंट्स को बैलेंस रखने के लिए बहुत पुराने टाइम से जितने भी योगी चले आ रहे हैं हमारे, वो कुछ हैंड से और फिंगर से मुद्रास करते थे। आपने देखा होगा गौतम Buddha की बहुत सारी ऐसी पिक्स आती हैं, ऐसी बहुत सारी आपने फोटोज देखी होंगी जिसमें वो एक पर्टिकुलर पोज में मेडिटेट कर रहे होते हैं। कुछ बड़े-बड़े ऐसे इन्फ्लुएंशियल लोग हैं जो बात करते हुए अपने हैंड्स को एक प्रॉपर पोजीशन में रखते हैं। वो इसलिए क्योंकि हमारे हैंड में माइक्रो रिसेप्टर्स होते हैं जो कि हमारे ब्रेन को सिग्नल पहुंचाते हैं। अगर हम अपने हैंड की मूवमेंट्स को चेंज करते हैं तो उससे हम अपनी एनर्जीज को बैलेंस कर सकते हैं, क्योंकि ये फाइव के फाइव एलिमेंट्स जो हैं ये हमारी फिंगर्स में ही मौजूद होते हैं। जो हमारी सबसे छोटी फिंगर है ये रिप्रेजेंट करती है वाटर एलिमेंट यानी कि जल तत्व को। जो हमारी रिंग फिंगर है ये रिप्रेजेंट करती है पृथ्वी यानी कि अर्थ एलिमेंट को। जो हमारी मिडिल फिंगर है वो रिप्रेजेंट करती है स्पेस यानी कि आकाश तत्व को। जो हमारी इंडेक्स फिंगर है ये रिप्रेजेंट करती है वायु यानी कि एयर एलिमेंट को। और जो थंब है वो रिप्रेजेंट करता है अग्नि यानी कि फायर एलिमेंट को। हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज के वीडियो में मैं आपके साथ 12 ऐसी मुद्रा शेयर करने वाली हूं जिनको कि आपको अपने फिंगर्स को यूज़ करते हुए बनाना है। आप इसको मेडिटेशन करते हुए कर सकते हो, योगा के टाइम पे कर सकते हो, और अगर आप मेडिटेशन नहीं करते हो, योगा नहीं करते हो, तो भी आप अपने डेली रूटीन में सिर्फ 10 मिनट्स निकालोगे अगर इन मुद्रास को प्रैक्टिस करने के लिए, तो ये आपकी बॉडी में जो एनर्जीज हैं उनको बैलेंस रखने में आपकी हेल्प करेगी। तो जो 12 मैं आपके साथ मुद्रा शेयर कर रही हूँ, ज़रूरी नहीं है कि आपको सारी की सारी ही प्रैक्टिस करनी है। हर एक मुद्रा के अपने एक अलग बेनिफिट्स हैं जो कि मैं आपके साथ वीडियो में शेयर करूंगी। आपको इन 12 मुद्राओं में से किसी एक मुद्रा को यूज़ करना स्टार्ट करना है। एटलीस्ट 10 मिनट्स के लिए डेली आप उसको डीप ब्रीदिंग के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो, जो कि आपकी मेंटल एंड फिजिकल हेल्थ को ट्रांसफॉर्म कर देगी। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनके साथ आपने मेरा ये फेस आज पहली बार देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हायर सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो सबसे पहली मुद्रा का नाम है ज्ञान मुद्रा और इसको चिन्ह मुद्रा भी कहते हैं। जैसा कि इसके नाम से पता चलता है, ज्ञान यानी कि नॉलेज। अगर आप अपनी लाइफ में नॉलेज सीख कर रहे हैं, चाहे स्पिरिचुअल लेवल पे, या फिर आप एक स्टूडेंट हैं, या फिर आप एक नॉलेज सीकर हैं, लाइफ लॉन्ग लर्नर हैं, कुछ नया नया सीखना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपकी नॉलेज सीकिंग एबिलिटीज़ और ज़्यादा एनहांस हो और ज़्यादा बढ़े, तो आप इस ज्ञान मुद्रा को प्रैक्टिस कर सकते हैं। ज्ञान मुद्रा के लिए आपको अपने थंब और इंडेक्स फिंगर को इस तरीके से ज्वाइन करना होता है, इनके टिप्स को ज्वाइन करना है और बाकी तीन फिंगर्स आपकी स्ट्रेट रहेंगी।
आपको यहाँ पर हल्का सा प्रेशर, जो आपने टिप है ना, इसको टिप्स को हल्का सा प्रेशर अप्लाई करोगे, थोड़ा सा जोर लगाओगे, थोड़ा सा प्रेस करें एक दूसरे को टिप। इसके बाद अगर आप बैठे हैं या खड़े हैं, कैसे भी आपको रिलैक्स कर देना है अपनी थाइस के ऊपर अपने इन हैंड्स को। ये तीन फिंगर्स बहुत ज़्यादा स्टिफ नहीं होनी चाहिए, इनको रिलैक्स रहना है और इस तरीके से आपको बैठना है 10 मिनट के लिए। आप आईज क्लोज करके बैठेंगे अगर और डीप ब्रीथ करेंगे तो इसका जो बेनिफिट होगा वो और ज़्यादा मिलेगा आपको। जब हम रेगुलर बेसिस पे gyan mudra को प्रैक्टिस करते हैं तो उससे हमारी जो ब्रेन की एक्टिविटी होती है वो एनहांस हो जाती है, ब्लड का फ्लो हमारी बॉडी में इंप्रूव होता है, करेक्ट ब्लड प्रेशर हमारा मेंटेन होना शुरू हो जाता है और स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन और टेंशन से भी रिलीफ मिलता है अगर हम रेगुलर बेसिस पे ये gyan mudra करेंगे। इससे हमारे नर्वस सिस्टम में ब्लड का सर्कुलेशन भी इंप्रूव होता है, जिससे जिनको नींद आने की प्रॉब्लम रहती है, नींद नहीं आती, वो नींद भी अच्छे से आती है। दूसरी मुद्रा है vayu mudra और ये हमारी बॉडी के एयर एलिमेंट यानी कि जो वात होता है उससे रिलेटेड है। जिन लोगों को वात से रिलेटेड बहुत सारे इश्यूज रहते हैं, एक्सेसिव गैस, ब्लोटिंग की प्रॉब्लम रहती है या फिर एंगर इश्यूज रहते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, तो उनको पीस के लिए, काम के लिए, शांति दिलाने के लिए अंदर से उनको ये vayu mudra रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस करनी चाहिए। vayu mudra को प्रैक्टिस करने के लिए आपको अपने थंब और इंडेक्स फिंगर्स को ही यूज़ करना है। आपकी बाकी की जो थ्री फिंगर्स हैं वो रिलैक्स रहेंगी और आपस में जुड़ी हुई रहेंगी। आपको आपके जो इंडेक्स फिंगर है इसको यहाँ थंब के नीचे लेकर आना है और जो थंब है ये इसके ऊपर हल्का सा प्रेशर डालेगा इंडेक्स फिंगर के मिडल को टच करके। इस पोजीशन में रखेंगे। उसके बाद पाम्स ऊपर ही फेस करेंगे जैसे कि gyan mudra में थी, और ऐसे ही आप अपनी थाइस के ऊपर इनको रिलैक्स कर लोगे। ये थ्री फिंगर्स स्ट्रेट रहेंगे लेकिन स्टिफ नहीं रहनी है, रिलैक्स रहनी है। यहाँ पर आप हल्का सा प्रेशर डालोगे, जो थंब है इससे यहाँ पर प्रेशर डालना है। ये जो फिंगर से ये जो थंब का बेस टच हो रहा है यहाँ पे भी आप प्रेशर डालेंगे और इस पोजीशन में आपको 10 मिनट तक बैठना है vayu mudra के लिए, जिससे कि हमारे जो एयर एलिमेंट है बॉडी में वो बैलेंस हो जाता है और उससे रिलेटेड जो भी इश्यूज होते हैं वो रिजॉल्व होकर हम शांति फील करते हैं। नेक्स्ट है आकाश मुद्रा। इसमें हमें हमारी जो मिडिल फिंगर है वो और जो थंब है उसके टिप्स को आपस में इस तरीके से मिलाना है। बाकी फिंगर्स हमारी स्ट्रेट रहेंगी, रिलैक्स रहेंगी, पाम्स अपवर्ड फेस रहेंगी। इन दोनों टिप्स को आपस में जब हम ज्वाइन करेंगे तो हल्का सा प्रेशर हम वहाँ डालेंगे और स्ट्रेट अपनी पाम्स को फिर से रिलैक्स करेंगे थाइस के ऊपर। ये हमारी बॉडी में आकाश यानी कि जो स्पेस एलिमेंट होता है उसको बैलेंस करता है। जब हम इसको बैलेंस करते हैं जो तो उससे हमको जो बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग रहती है, बहुत ज़्यादा नेगेटिव थॉट्स आते रहते हैं या बहुत सारे नेगेटिव इमोशंस जो हमको परेशान करते रहते हैं वो आने कम हो जाते हैं। नेक्स्ट है आधी मुद्रा या फिर सेम मुद्रा भी इसको कहते हैं। जब हम वूम में होते हैं अपनी मदर की, उस टाइम पे जो हमारे हैंड्स की पोजीशन होती है उससे बनी हुई है, मुट्ठी बांध के रखी होती है ना बच्चों ने। इसको करने का तरीका सिंपल ये होता है कि जो हमारा थंब है वो अंदर रहेगा और बाकी सारी फिंगर्स जो हैं वो उसके ऊपर उसको कवर करके हमको इस पोजीशन में अपनी मुट्ठियों को रखना है।
अब इस पोजीशन में ना हमको साथ में ब्रीदिंग भी करनी है, एक ब्रीदिंग की टेक्निक भी फॉलो करनी है, जिससे कि हमारे जो लंग्स होते हैं वो स्ट्रांग होते हैं। तो हमको प्रेशर के साथ अपनी मुट्ठियों को बंद करना है, तो हमें इसके साथ एक ब्रीदिंग पैटर्न फॉलो करना है इस मुद्रा को करते हुए, जिससे कि इसके हमें बेनिफिट जो मिलने हैं वो मैक्सिमम हो। वो ये कि हम जब भी सांस लेंगे तो हम फिंगर्स को अपनी ओपन कर देंगे और जब हम सांस छोड़ेंगे तो हम उस फिंगर्स को वापस से बंद करेंगे ऐसे। ये इस चीज़ को भी सिंबलाइज करेगा कि जब हम सांस लें तो हमारे जो लंग्स हैं वो प्रॉपरली ओपन अप होने चाहिए और जब हम सांस छोड़ते हैं, ब्रीद आउट करते हैं, तो वो बिल्कुल श्रिंक कर लेने हैं, हमें स्क्वीज कर लेने हैं ताकि जो वो कार्बन डाइऑक्साइड है वो प्रॉपरली बाहर हम रिलीज कर सकें। तो ये 10 मिनट्स तक हमको करना है प्रैक्टिस। इसको करने से हमारी बॉडी में ऑक्सीजन का फ्लो इंप्रूव होता है, हमारा जो ब्रेन है उसमें भी ऑक्सीजन का फ्लो इंप्रूव होता है, साथ ही हमारे लंग्स जो हैं वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनते हैं और ये हमारे नर्वस सिस्टम को भी शांत रखता है। नेक्स्ट है अंजलि मुद्रा। अंजलि मुद्रा में हमें हमारी दोनों पाम्स जो हैं उनको इस तरीके से आपस में जोड़ना है। इसको नमस्कार की पोजीशन भी कहते हैं। ये हम लोग हमेशा से करते आ रहे हैं, लेकिन इसका बेनिफिट ये होता है कि हमको एक तो सारी फिंगर्स को हम प्रॉपर प्रेस करेंगे जिससे कि सारे एलिमेंट्स हमारे बैलेंस होंगे। साथ ही क्या होता है कि जब हम ये इस तरीके से करते हैं तो हमारा नर्वस सिस्टम रिलैक्स हो जाता है। अगर हम बहुत ज़्यादा नर्वस रहते हैं ना, हमारे अंदर कॉन्फिडेंस की कमी रहती है, तो भी हमको ये वाली जो मुद्रा है इसको प्रैक्टिस करना चाहिए डेली बेसिस पे। साथ ही हमारे अंदर जो ईगो होती है ना उसको भी कम करती है। हम ज़्यादा ग्राउंडेड रहते हैं और खुद के प्रति भी और दूसरों के प्रति भी जो रिस्पेक्ट वाली और लव वाली फीलिंग्स होती हैं वो हमारी एनहांस होती हैं। साथ ही हमारे ब्रेन के लेफ्ट एंड राइट हेमिस्फीयर यानी कि हमारे लॉजिक एंड क्रिएटिव साइड को भी बैलेंस करती है। नेक्स्ट होती है dhyan mudra, जो कि हमने मोस्टली जो Buddha की पिक्चर्स होती है उनमें उनको जब मेडिटेशन वो कर रहे होते हैं उस टाइम पे हमने उनके हैंड्स को उस पोजीशन में देखा होता है। इसमें हमको जो हमारा राइट पाम है और जो हमारा लेफ्ट पाम है दोनों रहेंगे अपवर्ड फेसिंग। राइट पाम को लेफ्ट पाम के ऊपर इस तरीके से हमें रखना है और जो हमारे थम्स हैं वो आपस में इस तरीके से एक दूसरे को ज्वाइन करेंगे, हल्का सा प्रेशर रहेगा थम्स पे। इस तरीके से हमें अपनी पाम्स को अपनी गोद में रिलैक्स करके रख लेना है। ये हम तब प्रैक्टिस कर सकते हैं जब हम मेडिटेशन कर रहे हों। इससे हमारा फोकस इंप्रूव होता है, ध्यान ज़्यादा अच्छे से लगता है, एक इनर पीस मिलती है और हम जल्दी से डिस्ट्रैक्ट नहीं होते। नेक्स्ट है uttarabodhi mudra, और इस मुद्रा को करना है हमें अगर हम अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेवल को इंक्रीज करना चाहते हैं या फिर जो हमारा हाईएस्ट सेल्फ है, हमारे सिक्स सेंस, हमारे इंट्यूशन, उसके साथ अपने कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं। इस मुद्रा को करने के लिए हमें हमारी जो इंडेक्स फिंगर है और जो हमारा थंब है इनके टिप्स को आपस में ज्वाइन करना है और बाकी की जो तीन फिंगर्स है हमारी उनको हमें आपस में लॉक कर देंगे हम। तो ये वाली पोजीशन बनेगी इस तरीके से। इस पोजीशन में आप इसको आप वैसे भी आम बैठकर बात करते हुए भी यूज़ कर सकते हो। जब आप थोड़ा सा चाहते हो अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आने के लिए आप इस पोजीशन को अपने हैंड की मुद्रा को बनाकर बैठ सकते हो।
आप 10 मिनट तक डेली प्रैक्टिस कर सकते हो इसको, रिलैक्स डीप ब्रीदिंग करनी है आपको इसको करने के लिए, तो इससे आपका जो अपने हायर सेल्फ के साथ कनेक्शन है वो और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएगा। नेक्स्ट है hakini mudra, और इसको आपने बहुत सारे लोगों को देखा होगा बात करते हुए रेगुलर बेसिस पे यूज़ करने में, और वो ये है कि आपके फाइव के फाइव फिंगर्स की जो टिप्स है उनको आपको इस तरीके से कंबाइन करके ज्वाइन करके हल्का सा प्रेशर प्रोवाइड करना है। इसको भी आप रेगुलर लाइफ में भी प्रैक्टिस कर सकते हो नॉर्मली बात करते हुए। ये मुद्रा हमारी माइंड की पावर को बूस्ट करती है, हमारे अंदर एक मेंटल क्लैरिटी लेकर आती है, हमारी मेमोरी को तेज करती है, हमारे ब्रेन के लेफ्ट एंड राइट हेमिस्फीयर में बैलेंस लेकर आती है, और साथ ही साथ जो लोग क्रिएटिविटी से रिलेटेड फील्ड में है उनकी क्रिएटिव एबिलिटीज़ को भी एनहांस करती है। नेक्स्ट है shakti mudra, और ये उन लोगों को करनी है जिनको सारा दिन बहुत वीकनेस लगती है, लेजीनेस लगती है, एनर्जी लेवल्स बहुत लो लगते हैं अपने। ये जो shakti mudra है जिसके नाम से ही हमें पता चल रहा है, जब हम इसको प्रैक्टिस करते हैं तो उससे हमारी बॉडी में एनर्जी का फ्लो इंक्रीज होता है, हम ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाते हैं इस मुद्रा को प्रैक्टिस करने से। तो shakti mudra करने के लिए हमें हमारे थंब को इस तरीके से नीचे दबाना है अपने इंडेक्स और मिडल फिंगर के नीचे। देन हमारी जो रिंग फिंगर है और स्मॉल फिंगर है, इनके टिप्स को हमको ज्वाइन करना है। तो ये इस तरीके से आपको shakti mudra बनानी है। आप इस तरीके से ज्वाइन कर देना है इंडेक्स फिंगर और जो मिड फिंगर है इनके मिडल फिंग मिडल पार्ट्स को हमें ज्वाइन करना है। थंब हमारा नीचे दबा हुआ है और ये जो फिंगर्स हमारी ज्वाइन है, इसमें जब हम बैठेंगे अपने हार्ट के सामने लेकर आना है इस पोजीशन को। इस पोजीशन में बैठने से हमारी बॉडी में एनर्जी का फ्लो हमारा इंक्रीज होता है। फाइव मिनट्स या टेन मिनट्स जितना आप इजीली कर सकते हैं करना है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देना है अपने आप को। जितना टाइम आपसे इजीली हो सकता है आप वहाँ से शुरू करोगे, धीरे धीरे आप टाइम को बढ़ा सकते हो मैक्सिमम दस मिनट तक। नेक्स्ट है वज्र मुद्रा। ये जिनको बहुत ज़्यादा डिसीजन मेकिंग में कंफ्यूजन रहता है ना, कभी कुछ डिसाइड करते हैं कभी कुछ डिसाइड करते हैं, कुछ स्टेबिलिटी नहीं होती उनके अंदर, तो वो स्टेबिलिटी लेकर आते हैं। विल पावर को मजबूत करती है। अगर आपसे कुछ हैबिट्स आप अपनाना चाहते हो नहीं बन पा रही है, विल पावर स्ट्रांग नहीं है, तो हमारी विल पावर को स्ट्रॉन्ग करती है, मतलब हमारे इनर स्ट्रेंथ को मजबूत करती है जो वज्र मुद्रा है। वज्र जैसे कहते हैं ना, इंद्र का हथियार था और वज्र बहुत मजबूत था, वैसे ही मजबूत बनाता है वज्र मुद्रा हमको अंदर से। इसको करने के लिए सिंपली हमारी जो इंडेक्स फिंगर्स हैं ये इस तरीके से ज्वाइन होंगी, बाकी फिंगर्स को हमको लॉक कर लेना है, थंब को भी, और इस तरीके से इस मुद्रा में यहीं एक्सटेंड कर कर हार्ट के सामने ही हमको कर कर बैठना है, रिलैक्स करके डीप ब्रीथ हम कर सकते हैं। तो ये मुद्रा हमको अंदर से वज्र की तरह स्ट्रॉन्ग बनाती है। नेक्स्ट है शून्य मुद्रा। ये भी हमारी बॉडी में जो स्पेस एलिमेंट होता है उसको बैलेंस करता है, जिससे कि हमारे मेंटल क्लैरिटी एक आती है, और जिनको कम्युनिकेशन लेवल अपने इंप्रूव करने हैं वो भी इस मुद्रा को प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि हमारे कम्युनिकेशन को भी इम्प्रूव करती है। इसके लिए हमें हमारी मिडिल फिंगर को बेंड करना है, थंब से उसको प्रेस करना है और इस तरीके से पाम्स हमारी जो है अपवर्ड फेसिंग रहेंगी, थाइस पे हमको रिलैक्स करना है, बाकी फिंगर स्टिफ नहीं करनी है, रिलैक्स करनी है, जितनी स्ट्रेट रहती हैं उतनी स्ट्रेट रखने की कोशिश करनी है। हल्का सा प्रेशर ये जो हमारी फिंगर है इस पे रहेगा थंब से, और इससे हम हल्का सा यहाँ प्रेस करेंगे थंब के नीचे और इस मुद्रा में हमको बैठना है, जो कि हमारे माइंड में क्लैरिटी लेकर आएगी, कामनेस लेकर आएगी और हमारी कम्युनिकेशन को इम्प्रूव करेगी। नेक्स्ट है rudra mudra. जिन लोगों को बहुत ज़्यादा ठंड लगती है वो इस मुद्रा को प्रैक्टिस कर सकते हैं। साथ ही हमारे एनर्जी लेवल्स को भी इंक्रीज करती है, हमारे माइंड को शार्प करती है और स्ट्रेस लेवल्स को कम करती है। rudra mudra के लिए हमें अपना इंडेक्स फिंगर और जो रिंग फिंगर है इनको थंब के टिप के साथ इस तरीके से ज्वाइन करना है। बाकी जो दोनों फिंगर्स हैं स्ट्रेट रिलैक्स रहेंगी और पाम्स को अपवर्ड फेस करते हुए इस तरीके से हमको अपनी थाइस के ऊपर रिलैक्स करके रख देनी है और 10 मिनट्स तक हमें अपने हैंड को इसी पोजीशन में रखना है। इस मुद्रा में बहुत ज़्यादा पावरफुल हीलिंग एबिलिटीज़ होती हैं। तो जो भी मुद्रा मैंने आपके साथ शेयर की है आप इनमें से कोई भी एक सेलेक्ट कर सकते हो। आपको बस इन बातों का ध्यान रखना है कि जब आप इस मुद्रा को प्रैक्टिस कर रहे हो तो जितना हो सके अपने पोस्चर को स्ट्रेट रखो, आपके कंधे रिलैक्स होने चाहिए, बैक बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए। हो सके तो ऐसी जगह पर इसको प्रैक्टिस करो जहाँ पर कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। आइज क्लोज करके अगर आप करोगे तो इनके बेनिफिट्स और ज़्यादा आपको मिलेंगे। और साथ-साथ आपको डीप ब्रीदिंग करनी है, यानी जो बेली ब्रीदिंग होनी है, गहरी लंबी सांसें लेनी है आपको इन मुद्रा को प्रैक्टिस करते हुए। तो इनमें से कौन से मुद्रा प्रैक्टिस करनी शुरू करने वाले हो या ऑलरेडी करते हो, कमेंट करके मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। वीडियो अच्छा लगा हो तो जिनको प्यार करते हो और जिनकी केयर करते हो उनके साथ शेयर ज़रूर करना। पसंद आया है अगर वीडियो तो उसे लाइक ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।